आगे बढ़ने से पहले मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जितनी भी सीरीज़ की वीडियोस आ रही हैं आपको मिल जाए, आपको इन्फॉर्मेशन मिले और आप उसे मिस ना करें।
सो, इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि एम्स में क्या-क्या रैंकिंग है एम्स की और उनकी ओपनिंग रैंक्स क्या है, और थोड़ा बहुत और डिटेल में हम डिस्कस करेंगे कि आपको एम्स लेना चाहिए या एम्स नहीं लेना चाहिए, एम्स में कौन सा एम्स आपको प्रेफर करना चाहिए if you are open to go as per the ranking या as per the people's choice क्या होना चाहिए, ये पूरी डिस्कशन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। कितने एम्स हैं, कब का एस्टेब्लिशमेंट है, ये भी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। आपको पता है कि 2012 से एम्स बाकी जगहों पे बनना शुरू हुआ। सबसे पहले एम्स Delhi था जो 1956 का एस्टेब्लिशमेंट है और इसकी एनआईआरएफ 2022 की रैंकिंग 1 है। 2022 में एम्स भोपाल को एम्स में टोटल एम्स में सेकेंड रैंकिंग मिली थी, जो ओवरऑल रैंकिंग 16 थी, और एम्स भुवनेश्वर की ओवरऑल रैंकिंग 26 थी और एम्स वाले कॉलेजेस में ये रैंकिंग थर्ड थी। बट बच्चों की चॉइस क्या थी 2022 में और 2023 में क्या रहेगी, ये इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। और उससे पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सभी एम्स की ओपनिंग रैंक ये मैं आज आप लोग को बता देता हूं। क्लोजिंग रैंक कोशिश करता हूं वो भी बता दूं आपको फर्स्ट राउंड की, उससे आपको काफी हद तक आइडिया लग जाएगा। तो चलिए, एम्स जोधपुर 2012 में बना, भुवनेश्वर 2012 में बना, भोपाल 2012 में बना, पटना 2012 में बना, ऋषिकेश 2012 में बना, रायपुर 2012 में बना। उसके बाद आया नंबर रायबरेली का जो 2013 में बना। फिर 18 में नागपुर, मंगलागिरी, 19 में Gorakhpur, 19 में तेलंगाना, 19 में भटिंडा, 19 में कल्याणी, 19 में एम्स देवघर। उसके बाद आता है नंबर 2020 राजकोट, गुवाहाटी 2020, विजयनगर जो जम्मू को कहते हैं वो 2020, बिलासपुर जो हिमाचल में है 2020 में बना, मदुरई 2021 में बना, और ये जो एम्स मदुरई है ये तमिलनाडु में है 2021 में, 21 में। और उसके बाद एक अवंतीपुरा कश्मीर रीजन में जम्मू में बन रहा है, ये अंडर कंस्ट्रक्शन है। रेवाड़ी में एम्स एक बनने वाला है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। दरभंगा बिहार में एक एम्स बनने वाला है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो 23 तो ये एम्स हो गए। दो प्रपोज्ड हैं, एक एम्स बेंगलुरु में कर्नाटका में प्रपोज्ड है और एम्स मणिपुर में अभी अनाउंसमेंट हुआ है, तो ये हो गया। तो टोटल 23 एम्स है। आउट ऑफ 23, 20 फंक्शनल है, 3 अंडर कंस्ट्रक्शन में है, 2 प्रपोज्ड है।
अब आ जाते हैं एम्स की opening rank. AIIMS New Delhi हमेशा से फर्स्ट चॉइस रहा है, तो फर्स्ट रैंकर एम्स Delhi चूज किया। लास्ट ईयर एम्स भुवनेश्वर बच्चों के सेकेंड चॉइस में चला गया और यहाँ पे ऑल इंडिया 39 वाले बच्चे ने एम्स भुवनेश्वर चूज किया। एम्स भोपाल थर्ड, अ, चॉइस पे गया, ऑल इंडिया 61 वाले रैंकिंग ने एम्स भोपाल चूज किया। AIIMS Rishikesh 119 all India ranking वाले ने चूज किया पहली चॉइस, मतलब ओपनिंग रैंक। एम्स जोधपुर 148 पे क्लोज हुआ, मतलब आई एम सॉरी ओपनिंग गया ऑल इंडिया 148। एम्स मंगलागिरी जो आंध्र प्रदेश में है वो 354 पे गया और एम्स भटिंडा 358 पे गया ओपनिंग में, और एम्स राज रायपुर 455 पे गया। एम्स पिट पटना 510 ओपनिंग ऑल इंडिया रैंक पे गया। एम्स कल्याणी वेस्ट बंगाल 615 ऑल इंडिया रैंक वाले बच्चे ने सबसे पहले यहाँ एंट्री ली। एम्स नागपुर में 824 ऑल इंडिया रैंकिंग वाले बच्चे ने एंट्री ली। एम्स राजकोट गुजरात में 943 ऑल इंडिया वाले बच्चों ने एंट्री ली और एम्स बिलासपुर हिमाचल में 959 ऑल इंडिया रैंकिंग वाले बच्चे ने एंट्री ली। एम्स Gorakhpur ग्यारह सौ बानवे, वन वन नाइन जिनकी ऑल इंडिया रैंकिंग थी उन्होंने एंट्री ली। उसके बाद एम्स रायबरेली में 1242 ऑल इंडिया रैंकिंग वाले बच्चे ने एंट्री ली। एम्स विजयपुर जम्मू में 1351 वाले बच्चे ने ऑल इंडिया में रैंकिंग ली। उसके बाद एम्स बीबी नगर तेलंगाना, आ, में 1531 वाले बच्चे ने ऑल इंडिया में रैंकिंग ली। एम्स देवघर राजस्थान झारखंड में 1744 फर्स्ट एंट्री हुई ऑल इंडिया से फर्स्ट राउंड में। एम्स गुवाहाटी आसाम 1834 ऑल इंडिया रैंकिंग पे बच्चे ने एंट्री ली और एम्स मदुराई तमिलनाडु में जो है वो 3180 ऑल इंडिया वाले बच्चे ने रैंकिंग एंट्री ली। तो इस हिसाब से मेरे पास जो बच्चों के हिसाब से रैंकिंग है वो है AIIMS Delhi first, AIIMS Bhubaneswar second, AIIMS Bhopal third, AIIMS Rishikesh fourth, AIIMS Jaipur fifth, AIIMS Mathur, Mangalagiri six, AIIMS Bathinda seventh, AIIMS Raipur Chhattisgarh eighth, AIIMS ninth, Patna ninth और एम्स कल्याणी टेंथ, वेस्ट बंगाल का AIIMS Nagpur eleventh, AIIMS Rajkot Gujarat twelfth, AIIMS Bilaspur Himachal Pradesh thirteen, AIIMS Gorakhpur fourteen, AIIMS Raebareli fifteen, AIIMS Bibinagar Telangana नहीं, उसके बाद AIIMS Jammu sixteen, AIIMS Bibinagar Telangana seventeen, AIIMS Deoghar Jharkhand eighteen, AIIMS Guwahati Assam nineteenth और एम्स तमिलनाडु का मदुराई ट्वेंटियथ। अब आ जाते हैं थोड़ा बहुत आपको मैं बता दूं कि क्लोजिंग रैंकिंग क्या गई है सारे एम्स की। तो ये वेरियस केसेस होते हैं इसके, you know आपको यहाँ पे जानना थोड़ा जरूरी होगा कि तो ये सारी ओपनिंग थी। क्लोजिंग में डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में अपने बताता रहता हूँ। लगभग लगभग चार हजार चार सौ, कुछ कुछ सात हजार, कुछ कुछ ग्यारह हजार, कुछ कुछ बारह हजार रैंकिंग तक भी मॉपअप राउंड में जनरल में एम्स मिल जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस राउंड तक कंफर्टेबल हैं जाने के लिए। हाँ, जनरली जो अच्छे एम्स हैं, टॉप टेन आप टॉप फिफ्टीन बोल सकते हो, चार हजार के बाद उनका मिलना जनरल कैटेगरी में मुश्किल हो जाता है, लेकिन बाकी कैटेगरीज में और नीचे जाते हैं। यानी आप अगर ओबीसी, एससी, एसटी और जनरल का देखें तो ये क्राइटेरिया अलग-अलग मिलेगा। जनरल में सात हजार, आठ हजार, कुछ कुछ ग्यारह हजार रैंक तक आप मॉपअप में ले सकते हो। ये मदुराई हो गया, जम्मू हो गया, गुवाहाटी हो गया, देवगढ़ हो गया। लेकिन आ, अगर आप सेकेंड राउंड तक कंफर्टेबल होना चाहते हैं तो चार हजार या पांच हजार तक में आप कंफर्टेबली एम्स में सेटल हो सकते हैं। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस लगभग थोड़ा सा और दो तीन हजार रैंकिंग और नीचे, और अगर देखा जाए एससी एसटी तो ये काफी नीचे तक जा सकते हैं। यानी अगर आपके नंबर 500 से ऊपर हैं तो कंफर्टेबली आप एम्स में सेटल हो सकते हैं। एससी एसटी की बात कर रहा हूँ। इवन इससे भी नीचे कुछ कुछ केसेस मिले हैं, लेकिन वो अनसर्टेन की तरफ जाता है, स्ट्रे वैकेंसी की तरफ जाता है, वो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। So it was all about, thank you very much.